Hello friends, welcome to back my YouTube channel row to success में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे IOCL यानी कि Indian Oil Corporation Limited Western Region Marketing Division recruitment 2022 के ऑनलाइन एप्लीकेशन के बारे में। तो दोस्तों, यहाँ पर आपका इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से वेस्टर्न रीजन की तरफ से आपका यहाँ पर न्यू नोटिफिकेशन जारी किया गया है, जिसका जो ऑनलाइन आवेदन है आपके यहाँ पर स्टार्ट हो चुके हैं। फ्रेंड्स, किस तरह से आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं बिना किसी परेशानी और मिस्टेक के, इसके बारे में हम कंप्लीट डिटेल में स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बात करेंगे। तो अगर आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हो और आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप करना चाहते हैं, फ्रेंड्स आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। इसके बारे में हम सारी प्रोसेस इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो दोस्तों, अगर आप एलिजिबल हो तो आप इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आप उस लिंक पर क्लिक करके आपका जो आवेदन है आप उसे फिलअप कर पाएंगे। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे YouTube channel row to success को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स अभी सब्सक्राइब कीजिए, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो फ्रेंड्स चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर आपके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। 15 जनवरी 2022 से आपके एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुके हैं और आपके जो एप्लीकेशन की लास्ट डेट है वो आपकी 15 फरवरी 2022 तक आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे। फ्रेंड्स, बात करें इसकी हम एज लिमिट की, तो यहाँ पर आपकी जो मिनिमम एज है 18 ईयर रखी गई है और आपकी जो मैक्सिमम एज है वो आपके यहाँ पर 24 ईयर रखी गई है। बात करें हम इसकी एप्लीकेशन फ़ीस की, तो यहाँ पर आपकी किसी भी कैंडिडेट के लिए कोई भी फॉर्म फीस नहीं रखी गई है। बात करें इसकी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो दोस्तों यहाँ पर आपकी ten plus I T I and आपका ट्वेल्थ और आपका ग्रेजुएशन रखा गया है। तो आप जिस भी वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आप उस एप्लीकेशन के लिए आवेदन कर पाएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा, तो यहाँ पर आपको कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे यहाँ पर आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर आप देख पाएंगे आपका यहाँ पर जो नोटिफिकेशन है, एडवर्टाइजमेंट दिया गया है, उसके अकॉर्डिंग आपको फिलअप करना होगा। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे आपका यहाँ पर तीन पोस्ट रखा गया है, जिसमें आपका फर्स्ट है आपका टेक्नीशियन अप्रेंटिस का, उसके बाद सेकंड आपका ट्रेड अप्रेंटिस यानी कि टेक्निकल का है, और सेकंड आपका ट्रेड अप्रेंटिस यानी कि नॉन टेक्निकल का है। तो आप जिस भी वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं आप उसको सेलेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले आपका यहाँ पर जो भी सब ट्रेड है उसको आप चूज़ करेंगे। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं आपके पास कौन सा ट्रेड है, आपके पास जो भी है आप उसको सेलेक्ट करेंगे। अगर आप इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आपको सेलेक्ट करना है। अगर आप यहाँ पर टेन प्लस I T I के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको सेकंड चूज़ करना है। और अगर आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री है तो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर फिलअप करेंगे। तो यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है और सेलेक्ट करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिल जाता है अप्लाई का ऑप्शन, यहाँ पर आपको अप्लाई पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके पास कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन वाला फॉर्म आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर आपको दिया गया है जो भी पोस्ट आपने सेलेक्ट किया है उसकी डिटेल आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर आपके पास जो भी अप्रेंटिसशिप यानी कि अप्रेंटिसशिप का जो एनरोलमेंट नंबर है वो आपको यहाँ पर फिलअप करना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी स्टेट है, आप किस स्टेट से अप्लाई कर रहे हो उसकी डिटेल आपको देनी है, आप उसको सेलेक्ट करेंगे। इस तरह से यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपका जो भी एग्जामिनेशन सिटी है आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। ये आपका यहाँ पर ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा।
उसके बाद यहाँ पर आपका जो भी कैंडिडेट का पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो आपको फिलअप करना होगा। तो यहाँ पर आपका जो भी नेम है वो आपका यहाँ पर नेम आपको एंटर करना होगा। उसके बाद यहाँ पर आपका मदर नेम या फादर नेम जो भी है आपको एंटर करना है। उसके बाद यहाँ पर आपका जो भी रिलेशन है उसको आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पर आप फादर मदर जो भी है आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी जेंडर है वो जेंडर आपको सेलेक्ट करना है। इस तरह से यहाँ पर आपको चूज़ करना है। और उसके बाद यहाँ पर आपका जो कैटेगरी है वो कैटेगरी आपको सेलेक्ट करना होगा। इस तरह से यहाँ पर आपको चूज़ करना है। अगर आप यहाँ पर डिसेबिलिटी पर्सन हो तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं येस या नो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो डेट ऑफ बर्थ है वो डेट ऑफ बर्थ आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। तो यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ का आपका दिन एंटर करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका आपको मंथ आपको सेलेक्ट करना होगा। और उसके बाद यहाँ पर आपका जो ईयर है वो ईयर आपको यहाँ पर चूज़ करना है। इस तरह से यहाँ पर आप सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर आपका जो भी टोटल ओवरऑल एज होगा आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपका जो मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पर एंटर करना है। देन यहाँ पर आपका जो ईमेल आईडी है वो ईमेल आईडी आपका यहाँ पर एक्टिव एंड वैलिड होनी चाहिए, उसी को आपका यहाँ पर एंटर करना है। उसके बाद आपका ईमेल आईडी को आपको कंफर्म करना है और कंफर्म करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है कोरस्पॉन्डेंस एड्रेस। तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो कोरस्पॉन्डेंस एंड आपका जो मेलिंग एड्रेस है उसकी डिटेल आपको देनी होगी। तो यहाँ पर आपका जो नेम है वो नेम आपको मेंशन करना होगा। उसके बाद आपका हाउस नंबर या फिर आपका विलेज का नेम आपको एंटर करना है। उसके बाद आपका स्टेट का नेम आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो जो भी आपका स्टेट है आप उसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपका जो भी सिटी है वो सिटी का नेम आपको यहाँ पर एंटर करना है। देन इसके बाद आपका पिन कोड आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। अगर आपका परमानेंट एड्रेस और आपका कोरस्पॉन्डेंट एड्रेस सेम है, यहाँ पर आपको सेम पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है। आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे आपका जो कैंडिडेट का एजुकेशन इन्फॉर्मेशन है वो आपको फिलअप करना होगा। तो यहाँ पर आप देख पाएंगे आपका जो भी एग्जामिनेशन है यानी कि आपको टेंथ की डिटेल पहले एंटर करनी होगी। तो यहाँ पर आपका जो भी टेंथ का बोर्ड का नेम है वो आपको फिलअप करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी टेंथ का पासिंग डेट है वो आपको फिलअप करना है। तो इस तरह से यहाँ पर आप चूज़ कर सकते हैं और उसकी डिटेल को एंटर करेंगे। एंटर करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी ऑब्टेन मार्क है टेंथ में वो आपको मेंशन करना है। और उसके बाद दोस्तों आपका टोटल मार्क कितने हैं टेंथ में उसकी डिटेल आपको देनी है। आपका टेंथ का परसेंटेज आपको मेंशन करना होगा। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके पास इंटरमीडिएट की डिटेल आपको देनी है। तो यहाँ पर आपका जो भी बोर्ड का नेम है वो आपको मेंशन करना है। आपका यहाँ पर जो भी पासिंग डेट है उसकी डिटेल आपको देनी होगी। तो यहाँ पर आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो भी टोटल ऑब्टेन मार्क है वो आपको देना होगा। और उसके बाद आपका जो ट्वेल्थ का टोटल मार्क है उसकी एंट्री आपको करनी है। और आपका यहाँ पर जो परसेंटेज होगा वो आपका यहाँ पर ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पर आता है आपका जो भी डिक्लेरेशन है आप उसको कंफर्म करेंगे। तो यहाँ पर आपको येस पर क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पर आपको ये डिक्लेरेशन आपको अच्छे से रीड आउट करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये डिक्लेरेशन सजेस्टमेंट आपको यहाँ पर रीड आउट करना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे आने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करना है।
उसके बाद यहाँ पर आपका जो नेक्स्ट प्रोसेस है, आपका यहाँ पर अपलोड फोटो और सिग्नेचर डॉक्यूमेंट का आएगा। आप यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो भी स्कैंड फोटो एंड सिग्नेचर है वो आप चेकआउट कर सकते हैं। आपका जो इमेज का फाइल है आपको यहाँ पर जेपीजी और जेपीजी में अपना फोटो अपलोड करना होगा, फोटो एंड सिग्नेचर अपलोड करना है, जिसका साइज आपको तीस के बी से बीस के बी के अंडर अपलोड करना होगा, जो कि यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। आपका जो फोटो है वो फोटो का साइज आपको बीस से तीस के बी के अंडर अपलोड करना है और आपका जो सिग्नेचर है वो आपको दस से बीस के बी के अंडर अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है और आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो फोटो है वो फोटो को आपको सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करना है और आपका जो भी फोटो है आप उसको अपलोड करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको जो सिग्नेचर दिया गया है इस तरह से आपका सिग्नेचर आपको अपलोड करना है। तो यहाँ पर आपको चूज़ फाइल पर क्लिक करना है और आपका जो भी सिग्नेचर है आप उसको अपलोड करेंगे। यहाँ पर आता है आपका सेल्फ अटेस्टेड स्कैन किया हुआ जो डॉक्यूमेंट है वो आपको अपलोड करने होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे आपको जो डॉक्यूमेंट है आपके डॉक्यूमेंट का साइज नब्बे के बी से लेकर सौ के बी के अंदर आपको अपलोड करने हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर जो है प्रूफ के तौर पर अपना डेट ऑफ बर्थ आपको अपलोड करना होगा। तो डेट ऑफ बर्थ के तौर पर अपना आधार कार्ड या फिर आप टेंथ के मार्कशीट भी अपलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको चूज फाइल पर क्लिक करना है और आपका यहाँ पर जो भी सेल्फ अटेस्टेड जो डॉक्यूमेंट है वो आपको अपलोड करना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपका जो एजुकेशन सर्टिफिकेट है यानी कि आपने किस फॉर्म के लिए अप्लाई किया है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपलोड करना होगा। तो दोस्तों अगर आपने टेक्नीशियन के लिए अप्लाई किया है तो यहाँ पर आपको डिप्लोमा अपलोड करना है। अगर आपने ट्रेड के लिए अप्लाई किया है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आईटीआई का जो डॉक्यूमेंट है वो आपको अपलोड करना है। अगर आपने अकाउंटेंट के लिए किया है तो यहाँ पर आपको जो है ग्रेजुएशन की मार्कशीट अपलोड करनी है। अगर आपने डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए अप्लाई किया है तो यहाँ पर आपको ट्वेल्थ की मार्कशीट अपलोड करनी होगी। इस तरह से यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। और उसके बाद दोस्तों अगर आपके पास ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट है तो यहाँ पर आप उसको अपलोड करेंगे और अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पर जो है सबमिट करना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपके सारे डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपका यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर आपका एप्लीकेशन फॉर्म की डिटेल जो आप चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे आना है और आने के बाद आपको यहाँ पर मिल जाता है प्रिंट का ऑप्शन। तो यहाँ पर आप प्रिंट करेंगे तो आपका जो भी एप्लीकेशन होगा वो प्रिंट होकर आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाएगा। उसे आप डाउनलोड करने के बाद सेव करके रख सकते हैं। सो फ्रेंड्स इस तरह से यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है IOCL का वो आप यहाँ पर फिलअप कर पाएंगे। सो फ्रेंड्स इस तरह से यहाँ पर आप जो है इस एप्लीकेशन फॉर्म के लिए अप्लाई कर सकते हैं बिना किसी परेशानी और मिस्टेक के। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हमने बात की कि किस तरह से आप यहाँ पर Indian Oil Corporation Limited western region का जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है ट्रेड अप्रेंटिस का वो आप किस तरह से फिलअप कर सकते हैं बिना किसी परेशानी और मिस्टेक के। सो फ्रेंड्स I hope कि वीडियो आपको पसंद आया है। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।